स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयाँ प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, national association for the blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। यश की यशस्वी गाथा। जीवन में कई रंग होते हैं। कभी किन रंगों से सुखद अनुभव मिलता है तो कई रंग हमें निराशा के खाई में धकेल देते हैं। रंग का असर व्यक्ति के मानसिक स्थिति पर निर्भर रहता है। एक ही रंग अलग अलग व्यक्तित्वों की अलग अलग प्रतिक्रियाएँ बना देता है। जीवन जीने वाले को क्या क्या अनुभव आते हैं, वे तो सभी विधि विधान के अनुसार ही होते हैं। दुख सुख तो नसीब से ही मिलते हैं। लिखा लेख ललाट का, मिटा सके ना कोई, ऐसी ही धारणा ज्यादातर लोगों में होती है। किसे सुखी जीवन मिलता है तो किसे दुख भरा। हर इंसान तो सुख की कामना करता ही है, लेकिन अचानक ऐसी कोई घटना घट जाती है जिससे बहुत दुख होता है। इनमें भी जो जागरूक परिवार और सकारात्मक दृष्टिकोण रखने वाले लोग अधिक परिश्रम कर जीवन में आई हुई स्थिति का सामना कर उस समस्या का परिहार करने में जुट जाते हैं ताकि वे कुछ कठिन स्थिति से जल्द से जल्द छुटकारा पा सके। फिर भी कईयों को जीवन के साथ लड़ने में लंबी अवधि तक जूझना पड़ता है। कहते हैं ना, रात जितनी भी संगीन होगी, सुबह उतनी ही रंगीन होगी। ढल चुका है गम का बादल सुनहरा, चमका चमका है सुबह का तारा। ऐसी ही स्थिति से मध्य प्रदेश के इंदौर शहर के पलहर इलाके में रहने वाले सोनकिया परिवार से आज हम रूबरू होने वाले हैं। इंदौर शहर में कोर्ट के बाजू में एक छोटा सा उपहार गृह चलाने वाले यशपाल सोनकिया ने अपने पिता के वृद्धत्व के पश्चात वही व्यवसाय संभाला। उनकी शादी खंडवा इलाके के योगिता के साथ हुई। सोनकिया परिवार आर्थिक मध्यम स्थिति में गुजरा करने वाला सुखी परिवार था। जल्द ही उनकी खुशी में चार चाँद लग गए जब उनके परिवार में पहले पुत्ररत्न की प्राप्ति हुई। सभी खुश हो गए। जल्द ही उनकी खुशी को ग्रहण लग गया क्योंकि उनके बच्चे की आँखें ही नहीं खुल रही थी। डॉक्टरी जाँच करने पर पता चला कि उसकी दोनों आँखों में जन्म से ही कांचबिंदु ग्लूकोमा नामक व्याधि उत्पन्न हुई है। इसे शस्त्रक्रिया करने से ही उसकी दृष्टि ठीक हो सकती है।
छोटे बच्चे पर शस्त्रक्रिया करने से परिवार के लोग शुरू में तो तैयार नहीं थे, पर जब दूसरा कोई तरीका था ही नहीं तो उन्होंने मंजूरी दे दी। हर शस्त्रक्रिया के पश्चात डॉक्टर जो आशाएं दिखाते थे वे परिवार को और कोशिशें करने के लिए प्रवृत्त करते गए। इस तरीके से यश के दोनों आंखों पर चार चार बार शस्त्रक्रिया की गई, पर नतीजा ठन ठन गोपाल। शुरू में तो यश को मामूली सा दिखाई देता था। उसके माँ ने उसे बहुत प्यार दुलार से संभालते हुए शिक्षा देने की कोशिश की। यश के दादाजी श्री वीरेंद्र सिंह भी नन्हे यश को विकसित करने में उसकी माँ की सहायता करते थे। दादाजी यश को बहुत प्यार करते थे। जब यश की माँ पारिवारिक जिम्मेदारियां निभाती रहती तो यश को संभालने का जिम्मा दादाजी का ही था। वे यश की अनेकोंविध जिज्ञासाओं का समाधान करने में प्रमुख भूमिका अदा करते थे। यश शुरू से ही होशियार और बुद्धिमान था। वह हर चीज आसानी से आत्मसात कर लेता था। पास पड़ोस वाले आम बच्चों के साथ खेल खेलने में यश मशगूल था। वह हमेशा उनके जैसे ही सब कुछ करने की कोशिशें करता था। जब यश स्कूल में दाखिला लेने योग्य हुआ तो माता-पिता ने पास पड़ोस वाले कई आम स्कूलों में उसे दाखिल करने की कोशिश की, पर सब स्कूल वाले दृष्टिबाधित बच्चे को दाखिला देने से सख्त मना कर रहे थे। इसी मायूसता भरे क्षणों में किसी हितैषी लोगों ने उसे अपंगों के लिए चलाए जाने वाले सेवा मंदिर नामक स्कूल में उसे दाखिला लेने की सलाह दी। वहां पर यश का दाखिला स्कूल में हुआ। वहां पर यश ने ब्रेल लिपि भी सीख ली। अब वहां से यश की शिक्षा का प्रारंभ हुआ। अपने बुद्धिमत्ता के बल पर यश अच्छी तरीके से पांचवीं कक्षा तक पढ़ाई करने में सफल हुआ, जिसके पीछे उसकी मां योगिता का भी बड़ा योगदान था। पढ़ाई की किताबें पढ़कर बताना, ब्रेल की बिंदियां याद कर आत्मसात कराना, यश को आने वाली जिज्ञासाओं का सही समाधान करवाना और यश की शिक्षा में आने वाली हर बाधा के ऊपर योग्य तरीके अपनाकर उसे दूर करने जैसे सभी कामों में योगिता कार्यरत रही। अपने पूरे परिवार को संभालते संभालते वह यश के प्रति अपना दायित्व निभाती रही। पांचवी कक्षा उत्तीर्ण होने के पश्चात यश के पिता उसे आम अंग्रेजी माध्यम के स्कूल में दाखिला देने की कोशिशें करते रहे। सभी ओर से नकार घंटा बजती रही। एक स्कूल में तो यश को प्रायोगिक तत्व पर स्कूल में बिठाने की मंजूरी दे दी।
दो महीने पश्चात उन्होंने भी ना कर दी। कुछ समय तक यश की छोटी बहन श्रेया स्कूल में जाने लगी थी। उसने उस नन्ही उम्र में भी भाई के प्रति प्यार से जिद पकड़ ली कि मैं अपने साथ भाई को लेकर ही स्कूल जाऊंगी। श्रेया यश की सफलता का एक ऐसा किरदार बनकर उभरी कि वह यश को सफलता की प्रादन पर आसीन करने में समर्थ हो गई। कई बार श्रेया हमेशा अपनी आंखें बंद कर चलने फिरने और विविध क्रियाएं करने का प्रयत्न करती थी। यही बात सिद्ध करती है कि श्रेया का भाई के प्रति कितना समृद्ध लगाव है। श्रेया और उसकी मां दोनों मिलकर पाठ्यक्रम पढ़कर बताने के साथ साथ उसे अवान्तर साहित्य पढ़ाने में भी मदद करती रही। परीक्षा के वक्त श्रेया यश की राइटर बन जाती थी। आम बच्चों के साथ पढ़ाई करते करते खेलकूद और प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेते लेते यश ने स्पर्धात्मक दृष्टिकोण अपना लिया। यश को बचपन से ही इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं के साथ खेलने में रुचि थी। समय समय पर वह उसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करता था। जो जानकारी उसे परिवार वालों से नहीं मिल पाती वो जानकारी वह अपने दोस्तों से प्राप्त कर लेता था, लेकिन अपने जिज्ञासा को पूरा कर ही लेता था। चलते चलते अपने दोस्तों द्वारा यश की रुचि संगणक पर केंद्रित हो गई। यश संगणक चलाना चाहता था पर दृष्टिबाधिता के कारण उसे मुश्किलें पेश आती थी। तब उसे जानकारी मिली कि जॉस नामक स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर विकसित हुआ है। एक संस्था द्वारा उसने जॉस का इस्तेमाल कर कंप्यूटर चलाने का ट्रेनिंग लिया। संगणक कुशलता से चलाने में आने वाली दिक्कतों से निजात पाने में श्रेया और उसके दोस्त उसे मदद करते रहे। संगणक सीखते सीखते उसे ज्ञात हुआ कि संगणक की सही जान तो अनेकोंविध सॉफ्टवेयर्स में ही है। सॉफ्टवेयर के इस्तेमाल से हमारी कई समस्याएं आसानी से दूर हो सकती हैं। तब उसने प्रण कर लिया कि मैं जीवन में सॉफ्टवेयर इंजीनियर ही बनूंगा। जब उसने परिवार में उसका यह निर्णय बताया तो शुरू में तो सब दिग्मूढ़ हो गए। पिताजी सोचने लगे कि अब तक यश को माध्यमिक शिक्षा तक पहुंचने के लिए उनके परिवार ने क्या क्या पापड़ बेले हैं। इसके आगे तो भगवान ही मालिक है। यश ने शालांत माध्यमिक परीक्षा और उच्च माध्यमिक परीक्षा अच्छी श्रेणी प्राप्त कर उत्तीर्ण कर ली। उसी समय यश नेशनल टैलेंट सर्च परीक्षा में हिस्सा लेकर अच्छी श्रेणी प्राप्त करने में सफल हुआ। तो वह जी का दाखिला लेकर प्रयास करता रहा। जल्द ही उसने जी एडवांस की परीक्षा में भी सराहनीय श्रेणी प्राप्त कर ली और उसके पश्चात उसने आईआईटी की प्रवेश परीक्षा पास कर Shri Govindram institute of technology and science में कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए दाखिला लिया।
वहाँ पर उसने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट विषय लेकर अपनी इंजीनियरिंग की उपाधि हासिल की और वह बन गया सॉफ्टवेयर इंजीनियर। आप किसी चीज़ को चाहे और वह मिल जाए ऐसा तो हमेशा नहीं होता, पर हौसलों के आधार पर दुनिया जीत लेने का जुनून यश को सफलता की ऊंची प्रादन पर ले जाने में सिद्ध हुआ। उसके पीछे उसकी लगन, ध्येय प्राप्ति के लिए अविरत परिश्रम और उसकी उच्चाकांक्षा का महत्वपूर्ण सहभाग तो है ही, लेकिन उसके परिवार तथा दृष्टिवान मित्रों का योगदान भी महत्वपूर्ण भूमिका प्रदान करता है। सबसे घुल मिल जाने वाला स्वभाव यश को बहुत सारे दोस्त बनाने में काम आया और जाने अनजाने में ही वह समाज के साथ एकात्मता प्राप्त कर सका, जिससे उसका स्पर्धात्मक दृष्टिकोण शक्तिशाली हो गया। बुद्धिमत्ता तो व्यक्तिगत होती है, लेकिन उसे निखारने में आसपास की परिस्थिति और पारिवारिक परिस्थिति का भी सहयोग मिलने से वह बुद्धिमत्ता प्रखर रूप से प्रकट होकर नया गुल खिलाती है। जैसे कोयले की खदान में छिपा हुआ हीरा तब तक अपनी रोशनी नहीं बिखेर पाता जब तक उसे जौहरी द्वारा परख कर तराशा नहीं जाता। वैसे ही यश ने मध्य प्रदेश का पहला दृष्टिबाधित सॉफ्टवेयर इंजीनियर होने का श्रेय प्राप्त कर लिया और वह आज कई लोगों के लिए जीवन विकास के पथ पर आगे बढ़ने के लिए आदर्श बन गया है। सोनकिया परिवारजन तो खुशी से तो फूले नहीं समा रहे थे, लेकिन जल्द ही उनके खुशी में चार चांद लग गए जब उन्हें खबर मिली कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने यश को सॉफ्टवेयर इंजीनियर पद पर नियुक्ति कर लिया और उसे वार्षिक आमदनी 48 लाख का वेतन मिल गया। तकदीर क्या क्या गुल खिलाती है। पर यह घटना हमें बताती है कि अविरत परिश्रम, लगन, मेहनत और ऊंचे हौसले रखकर अपने ध्येय सिद्धि के पथ पर आगे बढ़ने वाला तो सफल होता ही है। यश को जब इस सफलता के बारे में पूछा गया तो यश ने बताया कि मैं हर ध्येय सिद्धि के लिए एक सही योजना आंककर उसको अमल में लाने के लिए जिजान से जुट जाता हूं, लेकिन फिर भी अगर असफलता प्राप्त होने वाली हो तो उसी योजना के ऊपर मेरी दूसरी पर्यायी योजना तैयार रहती है। ऐसे ही मैं जीवन में सफलता प्राप्त करने का सही मार्ग चुनता रहता हूँ। मैं ईश्वर के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करता हूँ कि मेरी आंखों से भले ही रोशनी छीन ली गई हो, लेकिन दिमाग और दिल ने जीने का हौसला नहीं छीना। जब मैं माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के प्रमुखों के सामने इंटरव्यू दे रहा था तो कोडिंग और डिकोडिंग के बारे में यश ने अपने अद्भुत क्षमता का परिचय उन्हें करवाया तो तुरंत ही वे उसकी बुद्धिमत्ता और अपार क्षमता का लोहा मान उसे नियुक्त करने के लिए राजी हो गए। यह समाचार सुनकर यश की मां कहने लगी कि ईश्वर ने मुझे यश के रूप में बहुत बड़ा तोहफा दिया है।
पूरा परिवार और परिसर के सभी लोगों से बधाइयाँ प्राप्त करते करते चारों ओर से यश को गौरवान्वित किया जाने लगा। यश की यशस्वी गाथा के महत्वपूर्ण भागीदार है उसका जागरूक परिवार और समाज के प्रति एकात्मतावादी दृष्टिकोण। अगर हम यश की इस यशोगाथा पर सूक्ष्मता से निरीक्षण कर उसे सही ढंग से समझना चाहते हैं तो निम्नलिखित बातें हमें प्रखरता से महसूस होती है, जिनसे यश के व्यक्तित्व का विकास होकर उसकी जड़न घड़न उसके आसपास वाले आम समाज की बराबरी साधने में समर्थ होती गई। उसने कभी भी आम दृष्टिहीन व्यक्तियों को आसानी से उपलब्ध होने वाला अपना कैरियर बनाने की कोशिश ही नहीं की, न ही उनके कुटुंब द्वारा या हितैषी द्वारा ऐसा करने का सुझाव उन्हें दिया गया। उनके माता पिता ने उसे पूरी आज़ादी दी थी कि बेटे तुम आगे बढ़ो, सही राह पर लगन और मेहनत के साथ अग्रसर होते रहो। हमारी ओर से आपको अधिक से अधिक सहायता देने की हम कोशिश करेंगे। जिसके परिणाम स्वरूप उनके इस लाल ने उनका नाम रोशन कर दिया। पहली बात है सामाजिक एकात्मता। बचपन से ही यश अपने पास पड़ोस वाले आम बच्चों के साथ घुल मिलकर रहता था। उनकी तरह ही खेलता कूदता सीखता और दुनिया को समझता रहा। उनके माता पिता द्वारा उसे कभी भी जरूरत से अधिक सुरक्षितता से नहीं संभाला गया और इसी कारण उसमें स्पर्धात्मक प्रवृत्तियां अच्छी तरह से आकार लेने लगी। वह हमेशा अपनी तुलना आम दोस्तों और सहपाठियों से कर अपने आप को श्रेष्ठ बनाने की कोशिशें करता रहा। दूसरी बात है, उसकी बहन ने अपने भाई को उसके ही स्कूल में और उसके ही कक्षा में साथ रखने की जिद पकड़ ली। ये ही जिद उसे एकात्मता शिक्षा पद्धति में विकसित होने का मौका देती गई। पहले पहले जब वह उनकी कक्षा में बैठने लगा, वह कक्षा तीसरी की थी, इसलिए उन बच्चों की पढ़ाई से वह पहली कक्षा में जाने के पहले ही सीख चुका था, जिसकी वजह से उसे अपनी पिछली कक्षाओं की पढ़ाई पूरी करने में आसानी प्राप्त हो गई। हर कक्षा में वह अच्छे गुणों से उत्तीर्ण होता रहा, जिससे उसका आत्मविश्वास दिन ब दिन बलवान होता चला गया और भविष्य काल में ऊंची उड़ान भरने के लिए उसे समर्थ बना दिया। तीसरी बात है कि जब वह आम दोस्तों से, सहपाठियों से मिलजुल कर रहने लगा तो उसने अपने आप को इस कदर ढाल लिया कि वे सब उसे विश्वसनीय मानने लगे।
शुरू में तो यश ने अपने संबंधों को प्रगाढ़ता प्रदान की। फिर जब कभी भी उसे उनके मदद की या सहकार्य की जरूरत पड़ी तो वह भी उनसे खेल खेल में सीखने की तरीकों से आसानी से हासिल कर लिया। इसके लिए न तो उसके कुटुंबियों का हस्तक्षेप हुआ, न ही उन बच्चों पर यश की मदद करने की सख्ती बरताई गई। चौथी बात है कि यश ने उसके जीवन में सफल होने के लिए एक लक्ष्य स्थापित किया था। उसकी लगन, मेहनत और निरंतर प्रयास के फलस्वरूप उसकी राह में आने वाली हर मुश्किल को पार कर यश अपने ध्येय प्राप्ति की ओर अग्रसर होता रहा। उसने अपनी बुद्धिमानी के बल पर दोस्तों से सुलभता और सहजता से अपनी जरूरतों को कब और कैसे पूरा कर लिया यह तो उन्हें भी नहीं पता चला। यह यश का तरीका बहुत ही लाजवाब है। जिन माता पिताओं के बच्चे दृष्टिबाधित हैं और वे अपने बच्चों को विकसित कर उनका अच्छा भविष्य बनाने की कोशिश में हैं, उन्हें इस उदाहरण से सीख लेनी चाहिए कि मेरे बच्चे का सामाजिक और शैक्षणिक एकात्मीकरण ही उसके सफलता की कुंजी है। हम माँ बाप कब तक उन्हें जरूरत से अधिक संरक्षण देते रहेंगे? आगे चलकर तो उसे आम दुनिया के साथ ही जीना है, उनके ही कंधे से कंधा मिलाकर चलना है, उनके ही मदद, सहकार्य और सहयोग से अपना जीवन यापन करना है। अगर मेरा बच्चा यश जैसे संबंध अपने आस-पास वालों के साथ बनाने में समर्थ हो तो वह भी अपने जीवन में सफल जो जाएगा। क्या हम हर माँ बाप यश के माँ बाप जैसा विकसित होने का मौका अपने बच्चे को देकर उसमें अपना हस्तक्षेप न करें तो हम भी हमारे बच्चे के जीवन की ऐसी एक और यशोगाथा बनाने वाली नींव रख देंगे। यह गाथा यश के बुलंद हौसलों की हमें कहने के लिए प्रेरित करती है कि पहाड़ों मत करो गुरूर अपने पे इतना, हमने तो आसमान से मंजिलें तलाशना सीख लिया है। पहाड़ों मत करो गुरूर अपने पे इतना, हमने भी तकलीफों में खुशियां मनाना सीख लिया है। घटाओं मत करो गुरूर अपने पे इतना, हमने भी आंखों के पानी को सिने छुपाना सीख लिया है। फिजाओं मत करो गुरूर अपने पे इतना, हमने भी फूलों को चमन में नहीं अपने सीने में उगाना सीख लिया है। और हवाओं मत करो गुरूर अपने पे इतना, हमने तो पंखों से नहीं अपितु हौसलों से उड़ना सीख लिया है। Hemant J Patil, honorary secretary, National Association for the Blind, India.